जब किसी की मृत्यू होती हो, तो आखरी समय या उसके तुरंत बाद, मृत्यू के बाद, हमारे पास पश्ट रूप से 11-14 दिन का समय होता है, जिसमें उस जीवन को इस तरह से छुआ जा सकता है, कि वो जीवन मिठास से भर जाता है. ये योक्स संस्कृती का एक बहुत खास हिस्सा रहा है, अगर किसी की मृत्यू हो जाती है, और उसमें मृत्यू को ठीक से संचालित करने की जागरूपता नहीं है, तो उसके लिए कोई और ये काम करता है. हम काल भहरव कर्म नाम की एक प्रक्रिया शुरू कर रहे हैं. काल भहरव कर्म बृत्यू के बाद एक निश्चित अवधी के भीतर किया जाना चाहिए, लेकिन काल भहरव शांती बृत्यू के बाद किसी भी समय की जा सकती है, ये हर अमावस्या की रात की जाती है.